Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel I Q students point. So guys, जैसा कि आप लोगों ने बोला है कि मैम आपने हमें इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ जो प्रोवाइड की है, अगर पॉसिबल हो सके तो उसके इम्पॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं उनके आंसर्स भी प्रोवाइड कर दीजिए। सो, आप लोगों को हमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करके ई वी एस के हिंदी एंड इंग्लिश बोथ में आंसर्स प्रोवाइड कर दिए हैं। सो, आज की जो वीडियो है वो हिस्ट्री की है, जो बीए प्रोग्राम के sorry BA political honours students के पास हिस्ट्री है, उस हिस्ट्री के इम्पोर्टेंट आंसर्स मैंने आप लोगों को प्रोवाइड कर दिए हैं। ठीक है। सो उन आंसर्स के जो मैंने सब टाइटल्स हैं, मेन मेन हेडिंग्स हैं, वो आप लोगों को प्रोवाइड की है। बाकी उनको डीपली मेंशन करना आपका काम है, तो वो आप उसको देख लेना। सो, सबसे पहला क्वेश्चन हमारा आता है, what is decolonisation, discuss it. ठीक है, उसके बाद है हमारा कोल्ड वॉर वाला। तो डीकोलोनाइजेशन के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इंट्रोडक्शन लिखना है, फिर डीकोलोनाइजेशन क्या है वो बताना है, साथ में उसकी कुछ डेफिनेशंस मेंशन करनी है, फिर उसके बाद colonial legacy, economic governance and education, इस पॉइंट को क्लियर करना है। ठीक है, reasons for giving aid, first world decolonisation and rethinking colonialism, methods and stages, Western history, challenges, post-colonial organization, current colony, indigenous colon, decolonization theory and consequence of decolonization and last में आपका conclusion. इसके अंदर से अगर आप कोई पॉइंट भूल जाते हैं तो कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, बस जो मेन बात आपसे पूछी जा रही है स्टार्टिंग से अब तक, वो चीज़ आपको याद रखनी है। देखो, ऐसा कोई भी बच्चा नहीं है, कोई भी बच्चा आइंस्टाइन नहीं है जो हर चीज़ को याद रख सकेगा। ठीक है, तो बेटर है कि आप एक चीज़ भूलने के चक्कर में बाकी की चीज़ मत गंवाना। अगर आप इसमें से कोई पॉइंट भूल रहे हैं तो कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, बच्चा सब भूलते हैं। ठीक है, तो ये मत करना पेपर में बस कि मुझे अगर एक पॉइंट याद नहीं आ रहा है तो मैं वही टाइम वेस्ट कर रहा हूँ या कर रही हूँ। प्लीज़ आगे बढ़ जाना। हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए भी मैंने सब टाइटल्स लिख के लगा दिए हैं। बेटर होगा आप इनको अपनी कॉपी पे लिख लें और लिखने के बाद इनको अच्छे से रट लें। ठीक है, क्योंकि ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने स्टडी नहीं करी है। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका मुझे डेली मैसेज आते हैं कि मैम हमारे पेपर अगस्त में है, डेट शीट देख ली है, बट अनफॉर्चुनेटली हमने कुछ भी पढ़ाई नहीं करी है। ठीक है, तो प्लीज़ कोशिश करो कि इन तो क्वेश्चंस को तो प्लीज़ आप बहुत ही ज़्यादा अच्छे से, बहुत ही ज़्यादा अच्छे से याद कर लो, ताकि आपको बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो।
ये पूरा आंसर मैंने आपको दे दिया है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आगे बढ़ते हैं। अब आता है हमारा कोल्ड वॉर वाला क्वेश्चन। तो कोल्ड वॉर वाले क्वेश्चन में आपको इंट्रोडक्शन लिखना है, ओरिजिन्स लिखने हैं, कॉजेस लिखने हैं, पोस्टडम कॉन्फ्रेंस। अब एक चीज़ और, शीत युद्ध के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा कॉन्फ्रेंसेस हुई थी, बट मैंने आप लोगों को वो इम्पोर्टेंट कॉन्फ्रेंस बताई हैं जिनको लिखना कंपलसरी है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तो पोस्टडम वाली है, ट्रूमैन्स है, आयरन है, फिर उसके बाद आ जाते हैं आपकी important event of the cold war. Berlin blockade 1948, ठीक है, बर्लिन का जो दीवार का था वो सारा मसला, फिर मार्शल प्लान आया, फिर कॉमिन्फॉर्म आया, नाटो बनाया गया, वार्सा पैक्ट बना, स्पेस रेस बना, फिर क्यूबा मिसाइल क्राइसिस जो हुआ था, क्यूबा मिसाइल संकट, वो भी, फिर वियतनाम वॉर हुई, पराग स्प्रिंग हुआ, अफगान इन्वेशन हुआ, उसके बाद जाकर कोल्ड वॉर एंड हो गया। Then finally आपका कंक्लूजन आ जाएगा। ठीक है जी, तो ये है आपकी बेसिक बेसिक चीज़ें जिनको कोल्ड वॉर के अंदर लिखना कंपलसरी है। इसमें से कोई भी पॉइंट ना भूलो तो ज़्यादा बेटर है, अदरवाइज़ भूल रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, परेशान मत होना, आप आगे की चीज़ को कंटिन्यू कर देना। ठीक है जी, सो मैंने आपको दिखा दिया है इंग्लिश वो हिंदी का भी। अब आता है discuss the origin of the student movement of Paris 1968। देखो जी, इसके अंदर कोई भी पॉइंट नहीं है, सब टाइटल नहीं है, आपको बस इंट्रोडक्शन लिखने के बाद सीधा सीधा स्टूडेंट मूवमेंट जो हुआ था पेरिस में उसको मेंशन करना है। वो किस तरीके से एक पॉलिटिकल मुद्दा बनते बनते एक रिलीजियस मुद्दा बन गया, वो चीज़ आपको मेंशन करनी है। ठीक है, तो बस इसके अंदर इतना ही लिखा जाएगा, इसके अंदर कोई सबटाइटल वगैरह की ज़रूरत नहीं है। आप अगर इसको सीधा सीधा लिखते हुए जाओगे ना तो कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, लेकिन कोशिश करना कि पॉइंट्स में या पैराग्राफ में मत लिखना, पूरा आंसर जितना भी आपको लिखना है फर्स्ट पेज से लेकर आखिर तक लिखना, then आखिर में कंक्लूजन लिख देना। ठीक है स्टूडेंट्स, उसके बाद आपका सिविल राइट्स मूवमेंट वाला जो क्वेश्चन है वो वाले, उसका आंसर मैंने यहाँ पे आपको बताया है। इंट्रोडक्शन बताना है, बैकग्राउंड बताना है, then history बतानी है, कैरेक्टरिस्टिक्स बतानी है, पॉपुलर रिएक्शंस बताने हैं, पॉलिटिकल रिस्पॉन्सेज बताने हैं, in popular culture, activist organisations, individual activist and conclusion. ठीक है, सिविल राइट मूवमेंट्स के अंदर बेसिकली आप लोगों को बस दो नाम याद रखने हैं, मार्टिन लूथर King and second है हमारे मैल्कम एक्स। ये दोनों शख्सियत ऐसी हैं जिन्होंने सिविल राइट मूवमेंट्स में अपनी ज़िंदगी पूरी की पूरी कुर्बान कर दी। क्या क्या नहीं सहा, क्या क्या हुआ, क्या क्या नहीं हुआ, और उससे पहले उनकी लाइफ कैसी थी, ठीक है। जैसे आप लोगों ने अगर हमारे बैच में पढ़ रखा है तो मैंने आपको बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल वे में समझा रखा है कि who is Malcolm X and Martin Luther King. Martin Luther King basically अहिंसक थे, वो सॉरी हिंसक थे, वो गांधीवादी विचारों पे चलते थे। तो उन्होंने आ, नहीं नहीं हिंसक नहीं, सॉरी अहिंसक, हाँ मैं भी कंफ्यूज हो गई, सॉरी सॉरी, ठीक है। तो गांधीवादी विचारों पे चलते थे और उन्होंने अहिंसा करके जीत हासिल करने की कोशिश करी। लेकिन मैल्कम एक्स एक मात्र ऐसा शख्स था जिसकी ज़िंदगी पहले से ही अपराध के अंदर डूबी हुई थी, then बाद में उसने अपनी ज़िंदगी दुनिया के लोगों के लिए कुर्बान कर दी, ठीक है। इसके अंदर वाला बस वाला केस भी लिखा जाएगा जिसमें ब्लैक वीमेन को बस के केस के अंदर जेल हो गई थी। क्यों? क्योंकि सिर्फ गोरों को बैठने की परमिशन थी, ब्लैक को, को बैठने की परमिशन नहीं थी। थी लेकिन बस के बैक सीट पे भी अगर अंग्रेज़ नहीं है तो, इनफैक्ट अगर कोई अंग्रेज़ होता था तो वो लोग नहीं बैठ सकते थे। कुछ कुछ तो लोग उस बस में एक तरीके से जा भी नहीं सकते थे, पूरा रोड कवर भी नहीं कर सकते थे, ठीक है। तो ये आपका सिविल राइट मूवमेंट्स वाले में ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। उसके बाद आता है आपका ग्लोबलाइजेशन से आप क्या समझते हो भाई वो बता दो और उसके डायमेंशंस बता दो। तो इंट्रोडक्शन आएगा डायरेक्ट, ग्लोबलाइजेशन आएगा, फिर कैसे ग्लोबलाइजेशन काम करता है, ग्लोबलाइजेशन इंपॉर्टेंट क्यों है, ग्लोबलाइजेशन की हिस्ट्री, फिर उसके अंदर जी ट्वेंटी क्या है वो बताना है, टाइप ऑफ ग्लोबलाइजेशन बताने हैं, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, कल्चर, ठीक है। और अगर टेक्निकल आपको पता है तो बता दो, अदरवाइज़ नहीं पता है तो कोई बात नहीं, स्किप कर देना। फिर उसके बाद आता है effect of globalization, example of globalization and then last में आपके बेनिफिट्स आएंगे। फिर जो उसका क्रिटिसाइज़ वाला मुद्दा आता है ना, नेगेटिव कॉन्सिक्वेंस वाला, वो चीज़ आपको यहाँ पर मेंशन करनी है, ठीक है, क्योंकि आपको क्रिटिसाइज़ करना भी ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि आपसे क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा गया है, अब उसकी अच्छाइयाँ और बुराइयाँ दोनों पर्सपेक्टिव रखना आपका काम है। Then last में आपको कंक्लूजन बताना है। सेम हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए भी है परिचय, फिर ग्लोबलाइजेशन क्या है, ग्लोबलाइजेशन कैसे काम करता है, ग्लोबलाइजेशन क्यों इम्पोर्टेंट है, ग्लोबलाइजेशन की हिस्ट्री क्या है, फिर उसमें जी ट्वेंटी का क्या रोल है, जी ट्वेंटी ने क्या किया है, फिर वैश्वीकरण के प्रकार मतलब डायमेंशंस जो है उसके, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक। अगेन मैं यही बोलूँगी कि अगर आपको टेक्निकल तकनीकी आप प्रकार पता है, टेक्निकल डायमेंशन पता है तो आप मेंशन कर देना, अगर नहीं पता है तो स्किप कर देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
वैश्वीकरण के प्रभाव बताने हैं, उदाहरण बताने हैं, लाभ बताने हैं, फिर उसके नेगेटिव पर्सपेक्टिव बताना है, then last में निष्कर्ष बताना है। बहुत ही ज़्यादा स्कोरिंग टॉपिक है, बहुत ही ज़्यादा स्कोरिंग टॉपिक है। कुछ भी कर लो हंड्रेड एंड टेन परसेंट ये क्वेश्चन आएगा, ज़रूर आएगा। अब चाहे शॉर्ट नोट में आए या फिर वास्ट क्वेश्चन में आए, हंड्रेड परसेंट आएगा। तो बेहतर होगा आप इसको अपनी तरफ से इतना ज़्यादा प्रिपेयर करके जाना कि पेपर में जाने के बाद आपको ऐसा एहसास ना हो कि हमने तो कुछ पढ़ ही नहीं रखा है। बच्चा, हमने आप लोगों के लिए क्वेश्चंस तभी इसी तरीके के प्रोवाइड करे हैं क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स जो है क्लासेस अटेंड नहीं कर पाया। लेकिन मैं यही बोलूँगी कि बेटर होगा आगे के सेमेस्टर के लिए अपनी पढ़ाई पूरी रखना, ठीक है। फिर वियतनाम वॉर वाला क्वेश्चन है, introduction, causes, effect, background, transition period, फिर एरा आ जाएगा, फिर कैनेडी वाला, फिर जॉनसन वाला, ठीक है, फिर वियतनाम माइजेशन जो था, फिर यूएस एग्जिट कर गया था वो आएगा, अपोजिशन टू यूएस आएगा, इन्वॉल्वमेंट ऑफ अदर कंट्रीज़ आएगा, United Front of Liberation of Oppressed Races आएगा, वॉर क्राइम्स आएंगे, देन उसके बाद विमेन का क्या रोल रहा है इसके अंदर वो आएगा, ब्लैक्स का क्या रोल रहा है वो आएगा, वेपन्स कैसे कैसे यूज़ किए गए हैं, कैसे वेपन्स को यूज़ करने से रोका गया है, क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, फिर लास्ट में आपका कंक्लूजन आ जाएगा। Same to same Hindi medium के स्टूडेंट्स के लिए भी मैं यही बात बोलना चाह रही हूँ। परिचय, कारण, प्रभाव, पृष्ठभूमि, संक्रमण अवधि, युग, कैनेडी का युग, जॉनसन का युग, उसके बाद वियतनाम का जो एक उभरा था चीज़ वो, यूएस का जो था अंतिम अभियान वो, यूएस की भागीदारी का विरोध, अन्य देशों की भागीदारी, फिर उसके साथ जो संयुक्त मोर्चे ने वो करा था, हेल्प दी थी वो, फिर युद्ध का क्या-क्या रहा, मतलब युद्ध में क्या-क्या चीज़ यूज़ हो सकी या फिर युद्ध कैसे एक अपराध बन सका वो, फिर विमेंस का, फिर ब्लैक्स का, फिर हथियार का, फिर निष्कर्ष, ठीक है। ये आपका आंसर यहाँ पर जाकर कंप्लीट हो गया, कंप्लीट, बिल्कुल कंप्लीट। इसमें से ब्लैक है, हथियार है, औरत है, जो भी पॉइंट भूल रहे हो ना भूल जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगेन मैं यही बोलूँगी कि किसी भी टॉपिक के अंदर टाइम वेस्ट मत कर देना, बस अगर नहीं आता है तो आगे बढ़ जाना। अब आ जाता है आपका वो वेलफेयर स्टेट वाला। तो देखो वेलफेयर स्टेट के अंदर आपको क्या बताना है, इंट्रोडक्शन बताना है, वेलफेयर स्टेट क्या होता है वो बताना है, कंपेयर वेलफेयर स्टेट करना है, हिस्टोरिकल वेलफेयर स्टेट बताना है कि क्या हिस्ट्री रही है वेलफेयर स्टेट की, फिर यूनाइटेड किंगडम का वेलफेयर स्टेट, जर्मन का, फ्रांस का, पोलैंड का, स्वीडन का, United State, China, social policy, फिर इंडिया, क्योंकि आप World History पढ़ रहे हो तो आपको इंडिया के बारे में भी बताना बहुत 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 ज़रूरी है। फिर international aspect of social policies आ जाएंगी, फिर कंक्लूजन आ जाएगा, तो ये आपका पूरा हो जाएगा।
सेम हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए मैंने यहाँ पॉइंट्स उतार दिए हैं। अपनी कॉपी पेन अपने पास रखो, पॉइंट्स को लिखो और बात को ख़त्म करो, ठीक है जी। तो इन पॉइंट्स को अगर आपने पूछा है कि मैम अगर हम तैयार कर ले तो हमारा पेपर अच्छा होगा, बिल्कुल बहुत अच्छा पेपर होगा आपका। आप इन क्वेश्चंस को भी अच्छे से तैयार कर लोगे ना तो आपका पेपर बहुत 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 अच्छा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंग भेद के खिलाफ संघर्ष में अफ्रीकी नेशनल कांग्रेस द्वारा निभाई गई भूमिका का आकलन करें। अब एक चीज़ याद रखना, रंग भेद की बात आओ आए या सिविल राइट मूवमेंट्स की बात आए, दोनों में मार्टिन लूथर और मैल्कम एक्स का जिक्र होना ही होना है, क्योंकि सिविल राइट मूवमेंट्स बेसिकली थे ही ब्लैक्स के लिए, ठीक है। गोरों को बढ़ावा दिया जाता था, ब्लैक्स को नहीं दिया जाता था। पहले ज़माने में ब्लैक्स के साथ कैसा बिहेव किया जाता था वो आप सोच भी नहीं सकते हैं, तसव्वुर भी नहीं कर सकते हैं कि कितना बुरा उनके साथ व्यवहार किया जाता था, ठीक है। तो इसके लिए इंट्रोडक्शन, हिस्ट्री, फिर करंट स्ट्रक्चर बताना है, आइडियोलॉजीज़ बतानी है। आइडियोलॉजीज़ के अंदर आएगा आपका Malcolm X and Martin Luther. उसके बाद symbols and media, elect-, electoral history, then criticise and controversy, फिर कंक्लूजन। सिंबल्स एंड मीडिया के अंदर की मीडिया ने भी किस तरीके से साथ निभाया था, हाथ निभाया था, इन सब चीज़ों को बढ़ावा देने में, वो चीज़ें यहाँ पर आएंगी। और वही सेम हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए इंट्रो लिखें, फिर उसकी हिस्ट्री लिखें, फिर जो अभी करंट सिचुएशन चल रही है वो, विचारधारा में मैल्कम एक्स और मार्टिन लूथर, फिर प्रतीक और मीडिया, चुनावी इतिहास, आलोचना और विवाद, और फिर निष्कर्ष, ठीक है। क्योंकि ये टॉपिक ऐसा है, इस पर आलोचना, क्रिटिसाइज़ और इस पर विवाद होना बहुत नॉर्मल सी बात है। ओके स्टूडेंट्स, सो आगे का क्वेश्चन आता है आपका कोरियन वॉर वाला। तो कोरियन वॉर के लिए इंट्रोडक्शन है, कोरियन वॉर है, फिर उसके कॉस्ट है, फिर उसमें इम्पैक्ट्स कॉन्सिक्वेंसेस क्या हुए थे, फिर कंक्लूजन है। सीधा आप एक चीज़ नोट कर लेना, क्वेश्चन में मुझसे सीधा कोरियन वॉर पूछा जा रहा है। अब पूरा क्वेश्चन मत पढ़ो, आप देखो अगर आपने पढ़ाई नहीं करी है ना तो ये देख लो भाई मुझसे कोरियन वॉर पूछा जा रहा है, मतलब मुझसे सेकेंड यूनिट की या फिर फर्स्ट यूनिट के सेकेंड टॉपिक के बारे में पूछा जा रहा है। तो आपको सीधा कोरियन वॉर के बारे में बताना है। इंट्रोडक्शन बताने के बाद आपको कोरियन वॉर के बारे में बताकर उसके कॉस्ट बता देने हैं, फिर उसके इम्पैक्ट्स बताने हैं, फिर उसके बाद उसके कॉन्सिक्वेंसेस बताने हैं, then आपका कंक्लूजन आ जाएगा, आपका पूरा आंसर कंप्लीट हो जाएगा। और रही बात भोपाल गैस ट्रेजेडी की, तो भोपाल गैस ट्रेजेडी के अंदर कोई भी सबटाइटल नहीं है। इंट्रोडक्शन लिखने के बाद आपको पूरी भोपाल गैस ट्रेजेडी लिखनी है। उसमें जो भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी वो कंपनी किसकी थी, वो कहाँ चला गया था, क्यों गया था, उसमें गवर्नमेंट का कितना हाथ था, कितना मुआवजा लोगों को मिला, कितने लोग मरे, कितने लोग आज भी पीड़ित हैं। उसमें एक बच्चा था बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त जो उस गैस से पीड़ित हुआ था जिसका दिल जल गया था। वो गैस इतनी भयानक थी, लोगों के फेफड़े जलने लगे थे, लोग जलने लगे थे, लेकिन वो एक बच्चा ऐसा था जिसका पूरा दिल ही जल गया था। ठीक है, तो इस टाइप की चीज़ें मेंशन करने से टीचर को ये पता लगेगा कि आप लोगों ने भोपाल गैस ट्रेजेडी के ऊपर पूरे अच्छे से छानबीन कर रखी है। सो ये सारी चीज़ें भोपाल गैस ट्रेजेडी में बता देना स्टूडेंट्स। सो सॉरी मैं यहाँ पे लास्ट पेज लगाना भूल गई हूँ, अगेन फ्रंट लगा दिया है। सो स्टूडेंट्स, आप लोगों को अगेन कोई क्वेश्चन में डाउट आ रहा हो, कोई क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा हो, कोई भी दिक्कत आ रही हो, तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या Telegram चैनल पे पूछ सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.